Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर उत्तर प्रदेश एक समग्र अध्ययन की सीरीज चल रही है, जो कि आपकी यूपीपीसीएस सहित यूपी की सभी परीक्षाओं हेतु अति महत्वपूर्ण है। आज आपका इसी क्रम में लेक्चर नंबर टेन है। यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश की खनिज संपदा के बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर यूपी का मैप दिया हुआ है और आप यूपी के मैप में यूपी का भौतिक विभाजन देख पा रहे हैं। भौतिक दृष्टि से यूपी को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, भाबर और तराई प्रदेश, मैदानी भाग और पठारी भाग। आप लोग भाबर तराई प्रदेश के बारे में जानते हैं, मैदानी भाग के बारे में आपने पढ़ा है, यानी यूपी का जो मैदानी समतल भाग है इसका निर्माण हिमालय से निकलने वाली नदियों और प्रायद्वीपीय पठारों से निकलने वाली जो नदियां हैं उनके द्वारा जो अवसाद लाए गए हैं उन अवसादों के निक्षेपण से हुआ है। यानी यूपी के मैदानी भाग में किसी भी प्रकार के खनिज नहीं पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं आपके पठारी भाग की, यानी बुंदेलखंड वाला जो रीजन है, बुंदेलखंड का पठारी रीजन है, इसकी बात कर लेते हैं। वास्तव में बुंदेलखंड का जो पठारी भाग है ये भारत के प्रायद्वीपीय पठार का उत्तरी वाला हिस्सा है। और भारत में अगर खनिज हम देखें तो भारत में जो खनिज पाए जाते हैं वो प्रायद्वीपीय पठार की चट्टानों में पाए जाते हैं। यानी यूपी में जो खनिज आप देखने को मिलेंगे आपको, वो आपको पठारी वाले भाग में ही देखने को मिलेंगे। यानी ये बुंदेलखंड का जो पठार वाला रीजन है यहीं पर आपको खनिज देखने को मिलेंगे। तो खनिज की दृष्टि से उत्तर प्रदेश एक निम्न मध्यम श्रेणी का राज्य है, यानी कि यहाँ पर उतनी ज़्यादा हम धनी नहीं है खनिज की दृष्टि से। हमारा राज्य जो है एक निर्धन किस्म का राज्य है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा खनिज नहीं पाए जाते हैं। यहाँ बिंद क्रम की शैलों, बुंदेलखंडी क्षेत्रों, हिमालय श्रेणी के निचले भागों तथा कुछ नदी घाटियों में खनिज और उपखनिज पाए जाते हैं। देखिए यूपी में अगर खनिज की बात करें तो जो आपका बुंदेलखंड वाला रीजन है, आपको इसके बारे में बताया था कि बुंदेलखंड का जो पार्ट है वो अलग अलग कालक्रम में बना हुआ है। इस साइड की चट्टानों में आपको आर्कियन क्रम देखने को मिलेगा। इधर मिर्जापुर और सोनभद्र साइड में आपको आपको जो मैंने बताया था यानी बिंद क्रम की चट्टानें वो भी देखने को मिलेंगी। सोनभद्र में आपको गोंडवाना क्रम की चट्टानें भी देखने को मिलती हैं, यानी गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें होती हैं उनमें कोयला भी पाया जाता है, ये बात आप जानते हैं। प्रदेश में खनिज संपदा की खोज, विकास और उद्योगों की स्थापना हेतु 1955 में भूतत्व एवं खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना की गई। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश में खनिज संपदा की खोज, विकास और उद्योगों की स्थापना के लिए भूतत्व और खनिज कर्म निदेशालय की स्थापना कब की गई, तो आप बता देंगे ये 1955 में की गई है। खनिज आधारित उद्योग लगाने के उद्देश्य से 1974 में उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना की गई थी। हालांकि इसे वर्ष 2020 में भंग कर दिया गया था। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई है, तो ये 1974 में की गई है। प्रदेश की पहली खनिज नीति दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में घोषित की गई और इसमें खनिज विकास को उद्योग का दर्जा दिया गया।
देखिए, इस नीति में प्रदेश के बारह जिलों को खनिज बहुल क्षेत्र घोषित किया गया है। इन बारह जिलों में आपका जो है प्रायद्वीपीय रीजन वाले जो जिले हैं वो जिले शामिल हैं और एक जिला जो है यूपी का उत्तरी वाला जिला है, यानी सहारनपुर रीजन भी आ जाता है। तो प्रयागराज, झांसी, सहारनपुर, मिर्जापुर, ललितपुर, जालौन, महोबा, सोनभद्र, चित्रकूट, चंदौली, बांदा, हमीरपुर, ये बारह जिले हैं। तो यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, ये आपका ललितपुर हो गया, ये आपका झांसी है, जालौन है आपका, ये आपका महोबा है, इधर आपका हमीरपुर है, इसमें बांदा आ गया, ये आपका चित्रकूट है, इधर आपका ये प्रयागराज यानी इलाहाबाद, ये आपका मिर्जापुर है, ये चंदौली डिस्ट्रिक्ट है और ये सोनभद्र है और ऊपर आप सहारनपुर देख पा रहे हैं। तो टोटल आपके ये बारह जिले हो गए जो कि खनिज बहुल क्षेत्र इसमें घोषित किए गए थे। मई 2017 से लागू नई खनन नीति में भ्रष्टाचार से निपटने हेतु अनेक उपाय किए गए। इसी क्रम में यहाँ पर रॉयल्टी की वृद्धि की गई है। तो रॉयल्टी के लक्ष्य में वृद्धि करते हुए एक दशमलव आठ पाँच परसेंट की जगह तीन परसेंट रॉयल्टी यहाँ पर अब कर दी गई है। भारत के कुल खनिज उत्पादन मूल्य में उत्तर प्रदेश का लगभग पाँच परसेंट भाग है। यानी कहने का मतलब क्या है, आपको एक मोटा मोटा एग्जाम्पल लेके बता दे रहा हूँ कि मान लीजिए भारत में जो खनिजों का उत्पादन हो रहा है उसका मूल्य मान लेते हैं सौ रुपये है, तो इसमें पाँच रुपए के मूल्य का जो खनिज है वो यूपी से भी आ रहा है। ये बात यहाँ पे बोली गई है। एग्जाम्पल दिया है मैंने यहाँ पे, पाँच रुपए या सौ रुपए की बात नहीं है, केवल एग्जाम्पल देके समझाया है। यूपी के प्रमुख खनिज देख लेते हैं कि यहाँ पर यूपी में कौन कौन से प्रमुख खनिज देखने को मिलते हैं। बॉक्साइट, डायस्पोर, डोलोमाइट, जिप्सम, चूना पत्थर, मैग्नेसाइट, ओकर यानी जिसको गेरू कहते हैं, फॉस्फोराइट, फायरोफाइलाइट, सिलिका सैंड, गंधक व कोयला आदि राज्य में मिलने वाले ये प्रमुख खनिज हैं। मोरंग, बजरी, इमारती पत्थर, संगमरमर, सामान्य बालू, कंकड़ शोरा, लाइमस्टोन आदि प्रमुख उपखनिज हैं, यानी ये कम मात्रा में पाए जाते हैं जबकि ये ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। इनके अलावा कुछ अन्य खनिज अल्प मात्रा में भी पाए जाते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से मेन खनिज हैं और किन किन जिलों में प्रमुखता पाए जाते हैं वो भी हम आगे अब देखेंगे। चूना पत्थर की बात करते हैं तो चूना पत्थर मिर्जापुर जिले के गुरमा, कनाच, बाबूहारी, रोहतास क्षेत्रों और सोनभद्र के कजराहट क्षेत्र में उच्च श्रेणी का चूना पत्थर प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। देखिए, ये आपका मिर्जापुर है और ये आपका सोनभद्र है। तो सोनभद्र में कजराहट क्षेत्र है और बाद बाकी आप जो गुरमा, कनाच, बाबूहारी, रोहतास जो देख रहे हैं ये मिर्जापुर में पड़ते हैं। मिर्जापुर में ही चुनार भी पड़ता है। आपने जो अशोक स्तंभ देखे हैं वो मिर्जापुर के चुनार से ही बने हुए हैं, चुनार के बलुआ पत्थर से ही बने हुए हैं। तो मिर्जापुर के चुनार तथा सोनभद्र जिले में चुर्क तथा डल्ला सीमेंट फैक्ट्रियों के लिए चूना पत्थर इन्हीं स्थानों से उपलब्ध होता है। चूने पत्थर के संचित राशि की दृष्टि से प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है, यानी कि चूने पत्थर का जो स्टॉक है अगर उसको अगर हम देखें तो आपका उत्तर प्रदेश सेकंड नंबर पर आता है और चूने पत्थर के संचित राशि की दृष्टि से पहले स्थान पर जो राज्य है वो आपका राजस्थान आता है।
कोयला की बात कर लेते हैं। देखिए, आपको पहले ही पता होना चाहिए, कोयला जो होता है वो गोंडवाना क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। तो उत्तर प्रदेश कोयले के भंडार की दृष्टि से देश में आठवां स्थान रखता है। यहाँ कोयला सोनभद्र के गोंडवाना पत्थरों में पाया जाता है, यानी आपका ये सोनभद्र रीजन है और सोनभद्र में जो गोंडवाना चट्टानें हैं उनमें आपको कोयला देखने को मिलता है। सोनभद्र के सिंगरौली क्षेत्र से प्राप्त कोयले का उपयोग ओबरा ताप विद्युत गृह और सिंगरौली संयंत्र में किया जाता है। इनके बारे में आप कल के वीडियो में आप जान चुके हैं। नोट भी लिखा हुआ है, राज्य के कुल खनिज उत्पादन मूल्य का लगभग आधा हिस्सा कोयले का है। यानी आपके यूपी में जितने भी खनिजों का उत्पादन होता है उनमें 50% मूल्य का योगदान जो होता है वो कोयले का होता है। ये बात यहाँ पे बताई गई है। बॉक्साइट, बॉक्साइट एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क है जो कि प्रदेश के बांदा, चंदौली और ललितपुर जनपदों में पाया जाता है। देखिए ये ललितपुर है, ये आपका बांदा है और इधर ये चंदौली डिस्ट्रिक्ट है। इस अयस्क से एल्यूमिनियम निकालने का काम रेडकूट, यानी रेडकूट एक जगह है सोनभद्र में, यहाँ पर हिंडेल्को कंपनी के द्वारा किया जा रहा है। डोलोमाइट, देखिए प्रदेश में उच्च स्तर का डोलोमाइट खनिज सोनभद्र में कजराहट क्षेत्र से प्राप्त होता है। इस सोनभद्र का जो कजराहट क्षेत्र है यहाँ से उच्च कोटि का डोलोमाइट खनिज निकाला जाता है। इसका उपयोग इस्पात उद्योग में निस्सरण और रिफ्रैक्टरीज ताप सह बनाने के लिए किया जाता है। बांदा जिले में भी डोलोमाइट प्राप्त होता है, लेकिन सोनभद्र जिले में सबसे ज्यादा प्राप्त होता है। यह Portland cement, plaster of Paris तथा गंधक व तेजाब के निर्माण में भी प्रयुक्त होता है। अब बात कर लेते हैं कांच बालू, यानी इसको सिलिका सैंड कहते हैं। कांच बालू के उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में आंध्रा यानी आंध्र प्रदेश के बाद द्वितीय स्थान है। प्रदेश में गंगा और यमुना नदी से कांच बनाने योग्य सिलिका बालू प्राप्त किया जाता है। यानी जो आपका कांच देखते हैं उस कांच को बनाने के लिए जो सिलिका बालू चाहिए होती है वो गंगा और यमुना नदी में से प्राप्त होती है। प्रदेश के प्रयागराज जिले के शंकरगढ़ एवं यमुना नदी क्षेत्र, यानी जो आपका प्रयागराज का शंकरगढ़ है, इलाहाबाद के इलाहाबाद या प्रयागराज के जिले का शंकरगढ़ और यमुना नदी का जो क्षेत्र है, यहाँ से चंदौली के चकिया क्षेत्र, यानी जो आपका चंदौली डिस्ट्रिक्ट है यहाँ का चकिया क्षेत्र है, झांसी के मुंडारी एवं बालाबहिट क्षेत्र, ये आपका झांसी है तो झांसी में मुंडारी और बालाबहिट क्षेत्र तथा बांदा और चित्रकूट जिले के लोहगढ़, बरगढ़ तथा धानद्रोल क्षेत्र से कांच बालू प्राप्त होता है। पोटास रबड़ की बात करें तो यह खनिज प्रदेश के प्रयागराज, चंदौली, झांसी तथा बांदा जिलों से प्राप्त किए जाते हैं। एंडोलसाइट, देखिए एंडोलसाइट जो है मिर्जापुर और सोनभद्र में यह खनिज अधिक मात्रा में उपलब्ध है। इसमें लौह अंश अधिक होता है किंतु एल्यूमिना और क्षार अंश कम होता है। पोर्सिलेन तथा स्पार्क प्लग उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है।
पायरोफिलाइट, पायरोफिलाइट खनिज प्रदेश के झांसी, ललितपुर, महोबा और हमीरपुर जिलों में पाया जाता है। यानी कहाँ कहाँ पर पाया जाता है? प्रदेश के झांसी में, ललितपुर में, नहीं आपका ललितपुर है, झांसी है, महोबा है और हमीरपुर, ये चार जो जिले हैं इनमें पायरोफिलाइट पाया जाता है। इसका उपयोग ताप सह और सिरेमिक उद्योग में किया जाता है। इससे कीटनाशकों का, का भी निर्माण होता है। टाल्क या सेलखड़ी, यानी जो आपने सुना होगा पाउडर, टेलकम पाउडर वगैरह जो आप देखते हैं गर्मी में, डर्मीकूल वगैरह जो पाउडर आते हैं जो वो बनाया जाता है उसको इसी से बनाया जाता है। तो प्रदेश के हमीरपुर और झांसी जिलों में सेलखड़ी खनिज के भंडार हैं। यानी ये आपका झांसी है और ये आपका जो है हमीरपुर रीजन है। तो यहाँ पर टैल्क या फिर सेलखड़ी के खनिज भंडार हैं। इसे स्टीएटाइट तथा सोप स्टोन के नाम से भी जाना जाता है। इसको स्टीएटाइट या फिर सोप स्टोन भी कहा जाता है। और इसका उपयोग यहाँ पे लिखा हुआ है सौंदर्य प्रसाधन, टेलकम पाउडर, यानी जो आप डर्मीकूल वगैरह जो पाउडर आप डालते हैं वही टेलकम पाउडर, कीटनाशक पाउडर, टेक्सटाइल तथा कागज आदि के निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। पायराइट, देखिए पायराइट खनिज प्रदेश के मिर्जापुर और सोनभद्र जिले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। चाइना के लिए, चाइना के लिए जो है सोनभद्र और बांदा जिले में चाइना के लिए पाया जाता है, यानी सोनभद्र में और बांदा में आपका चाइना के लिए पाया जाता है। और पायराइट जो है आपका मिर्जापुर में और सोनभद्र में पाया जाता है। फायर क्ले की बात करें, फायर क्ले का मतलब नॉन प्लास्टिक जो क्ले होती है, ये प्रदेश में मिर्जापुर जिले के बांसी, मकरी एवं खो क्षेत्र में गोंडवाना युग की चट्टानों में फायर क्ले के निक्षेप पाए जाते हैं। यानी जो मिर्जापुर रीजन है, मिर्जापुर रीजन में बताया गया है कौन कौन सी जगह है, बांसी है, मकरी, खो क्षेत्र है। यहाँ पर जो गोंडवाना क्रम की चट्टान है इसमें फायर क्ले के निक्षेप पाए जाते हैं। रॉक फॉस्फेट, तो रॉक फॉस्फेट ललितपुर के दुर्माला, किमोई, मसराना, मालदेवता और चमसारी में रॉक फॉस्फेट के अपार भंडार हैं। नए क्षेत्र में बांदा जिले में भी प्राप्त हुए हैं कुछ क्षेत्र, लेकिन हालांकि अभी आपका जो रॉक फॉस्फेट का उत्खनन होता है वो ललितपुर जिले में होता है। इस खनिज का उपयोग उर्वरक उद्योग और अम्लीय मृदा के उपचार में होता है। हीरा की बात करें तो देखिए ये कुछ ऐसे जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो खनिज हैं जिनके बारे में अक्सर प्रश्न पूछ लिया जाता है कि हीरा प्रदेश में हीरा कहाँ पाया जाता है, तो प्रदेश में हीरा कुछ मात्रा में बांदा जिले में मिलता है। ये आपका बांदा डिस्ट्रिक्ट रहा, यहाँ पर हीरा मिलता है। इसके अलावा मिर्जापुर के जंगल में भी कुछ हीरे मिले हैं, लेकिन ये कंफर्म नहीं है कि यहाँ पर मिर्जापुर में भी हीरे हैं, लेकिन बांदा डिस्ट्रिक्ट में कंफर्म है। नवीन खोजों के अनुसार बांदा के सीमावर्ती क्षेत्र जो कालिंजर क्षेत्र है, तो कालिंजर में हीरे के व्यापक भंडार होने की संभावना है। अब सोने की बात कर लेते हैं। सोना प्रदेश में कुछ मात्रा में शारदा और रामगंगा नदियों के रेतों में पाया जाता है। देखिए शारदा नदी नेपाल से आती है और रामगंगा आपको उत्तराखंड से आती है, तो सोना इन्हीं नदियों की रेतों में पाया जाता है। अभी हाल में ही नवीन खोजें हुई हैं, इनके अनुसार ललितपुर जिले के भीकमपुर क्षेत्र और सोनभद्र के हरदी क्षेत्र में स्वर्ण खनिज होने की संभावना है।
देखिए, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने सोनभद्र के हरदी क्षेत्र में सोने होने की पुष्टि कर दी है, यानी सोने का यहाँ पर एक बड़ा भंडार मौजूद है और इसके उत्खनन के लिए टेंडर भी उठाया जाना है। संभवतः इस साल के एंड तक आपका जो उत्खनन कार्य है वो भी स्टार्ट हो जाए। तो ये बात आपने अखबार में देखी होगी, अभी हाल में ही एक महीने पहले की न्यूज है। तो सोनभद्र का जो हरदी वाला क्षेत्र है, यहाँ पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कंफर्म भी कर दिया है कि यहाँ पर सबसे ज्यादा सोने का भंडार यहाँ पर मौजूद है। तांबा की बात कर लेते हैं तो तांबा प्रदेश के ललितपुर जिले का सोनराई क्षेत्र तांबा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है। तांबा मुख्यतः आग्नेय एवं परतदार चट्टानों में नसों के रूप में मिलता है। यूरेनियम, देखिए यूरेनियम की दृष्टि से आपका एकमात्र जिला है यहाँ पर यूरेनियम मिलता है और वो है ललितपुर जिला। तो प्रदेश के ललितपुर जिले में यूरेनियम के सीमित भंडारों की खोज की गई है। संगमरमर, संगमरमर एवं अन्य इमारती पत्थर मिर्जापुर और सोनभद्र जिलों में पाए जाते हैं। एस्बेस्टस, प्रदेश के मिर्जापुर व बड़ा गांव क्षेत्र झांसी में एस्बेस्टस पाया जाता है। इसका उपयोग मुख्य रूप से सीमेंट निर्माण और विद्युत उपकरणों में किया जाता है। इसमें ताप सहन करने और रासायनिक क्रिया से अधिक प्रभावित न होने की क्षमता होती है। जिप्सम की बात कर लेते हैं तो जिप्सम राज्य के झांसी और हमीरपुर जिलों में पाया जाता है, यानी झांसी से लगा हुआ जो जिला है हमीरपुर, इन दोनों जिलों में पाया जाता है और इसका उपयोग मुख्यतया सीमेंट, गंधक तथा अमोनियम सल्फेट नामक रासायनिक पदार्थ के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। कुछ आपके यहाँ पे विविध तथ्य दिए हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर आपने एक चीज नोटिस की होगी कि पूरे प्रदेश में अभ्रक का मैंने जिक्र नहीं किया है, यानी प्रदेश में अभ्रक नहीं पाया जाता है। अगर आपसे विकल्प दिए जाएं, चार विकल्प दिए जाएं और पूछा जाए कि प्रदेश निम्न में से कौन सा खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है, तो अभ्रक जो है आपके यूपी में नहीं पाया जाता है। बांदा जिला जो है आपका, बांदा जिले में ओकर यानी गेरू पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि आपके प्रदेश में गेरू कौन से जिले में पाया जाता है, तो गेरू जो है आपके बांदा में पाया जाता है। एंडुलुसाइट के भंडार के भंडार में देश में यूपी का पहला स्थान है। डायस्पोर के उत्पादन में यूपी पहले स्थान पर है। चूने पत्थर के भंडार में देश में यूपी सेकंड नंबर पर है। कांच बालू के उत्पादन में देश में यूपी द्वितीय स्थान पर है, यानी कांच बालू के उत्पादन में आंध्रा पहले नंबर पर है। चूने पत्थर के भंडार के मामले में अगर बात करें तो राजस्थान पहले नंबर पर है और यूपी सेकंड नंबर पर है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और आपके मन में किसी भी प्रकार का डाउट या कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। ठीक है, आप में से ही कुछ लोगों ने पूछा था क्या सर इस वीडियो के बाद यानी सीरीज के बाद क्या इससे संबंधित अभ्यास के प्रश्न भी आएंगे? बिल्कुल आएंगे, इसकी टेस्ट सीरीज भी लाई जाएगी। आप लोग धैर्य रखें, आपको एंड में जितने भी आपको पोर्शन कवर करवा दिया गया है उन सबसे संबंधित टेस्ट सीरीज भी दी जाएगी। इसके अलावा ये बात भी आप जान लीजिए कि जो ये सीरीज मैंने यूपी से स्टार्ट की है, यूपी एक समग्र अध्ययन करके सीरीज स्टार्ट की है, अदर स्टेट के लिए भी मैं सीरीज लेकर आऊँगा। यानी इसके बाद बिहार का नंबर है, फिर एमपी, राजस्थान, फिर आप ऊपर पढ़ेंगे तो हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जितने भी आपके हिंदी भाषी राज्य हैं उन सभी हिंदी भाषी राज्यों की आपको इसी प्रकार की सीरीज आपको देखने को मिलेगी। तो आप लोग धैर्य बनाए रखें, साथ बने रहें और आपके मन में कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो कमेंट में हमें जरूर बताएं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।